Hello friends, welcome to my channel baby mommy help. मैं मेघा आपका अपने चैनल में दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? I think सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, बच्चों का घुटनों के बल चलना, जब कोई पहली बार माता पिता बनते हैं ना, उनके मन में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट रहती है कि उनके बच्चे कब चलना शुरू करेंगे, घुटनों के बल कब चलेंगे, कब करवट लेना शुरू करेंगे। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं। घुटनों के बल चलना एक माइलस्टोन होता है जो सभी पेरेंट्स अपने बच्चे को चलता हुआ देखना चाहते हैं और जब बच्चा क्रॉल करता हुआ उनके पास आता है तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चे घुटनों का बल कब चलना शुरू करते हैं। और उम्मीद करूंगी दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे। अच्छा लगे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, बहुत बच्चे सात महीने से लेकर दस महीने के बीच तक घुटनों के बल चलना शुरू कर देते हैं, लेकिन हर बच्चा अलग होता है और हो सकता है कि आपका बच्चा दूसरे की तुलना में जल्दी या फिर थोड़ा सा देर घुटनों के बल चलना शुरू करे। वहीं कुछ बच्चों की अगर मैं बात करूँ तो घुटनों के बल चलने के बजाय सीधा वो चलना ही शुरू कर देते हैं। कुछ बच्चों को तो Crawling karna ही पसंद नहीं होता है। और दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि हर बच्चे का जो विकास होता है वो अलग तरीके से होता है, उसकी तुलना आपको दूसरे बच्चे से कभी भी नहीं करनी है। अब बात करते हैं कि घुटनों के बल बच्चा चलने वाला है, उससे पहले आपको कौन सी ऐसी चीज़ें बच्चे में दिखाई देती हैं। घुटनों के बल चलना शुरू करने से पहले बच्चे को कुछ स्किल्स, आपके बच्चे में स्किल्स डेवलप हो जाती हैं। ये स्किल्स बच्चे की मांसपेशियों को मजबूत करने और उसे चलने में मदद करती हैं। अगर आपको अपने बच्चे में ये दिखाई दे तो आप समझ सकते हैं कि अब आपका बच्चा घुटनों के बल चलना शुरू करने वाला है। पहली होती है कि लेटने पर लगातार मूव करना। कहते हैं ना कि बच्चा जब तीन से चार महीने का हो जाता है और जब बच्चा उल्टा लेटने लगता है तो वो आगे खिसकने लगता है पेट के बल। अगर आपका बच्चा ऐसे कर रहा है तो वो बहुत ही जल्दी घुटनों के बल चलना शुरू कर देगा। पेट के बल लेटने पर गर्दन को इधर उधर घुमाना, पीठ के बल लेटने पर पैरों को पकड़ना, समझ रहे हैं ना, जब बच्चा सीधा आप लिटाते हैं तो वो हाथ से अपने पैरों को पकड़ता है। लेटने पर करवट बदलते रहना, तो ये सारी चीज़ें अगर आपका बच्चा कर पा रहा है तो बच्चा आपका बहुत ही जल्दी घुटनों के बल चलना शुरू कर देगा। आप किस तरीके से अपने बच्चे की हेल्प कर सकते हैं? अगर आपके बच्चे ने अपनी उम्र के बाकी बच्चों की तरह घुटनों के बल चलना शुरू नहीं किया है तो ऐसे कई तरीके हैं जिन्हें अपनाकर आप अपने बच्चे को घुटनों के बल चलने में मदद कर सकते हैं। सबसे पहले तो होता है दोस्तों टमी टाइम।
बच्चे को उसके पेट के बल लिटाएं। इससे बच्चे के कंधे, बाहें और शरीर का जो ऊपरी हिस्सा होता है ना, वो मजबूत होने में मदद मिलती है। इन्हीं मांसपेशियों से बच्चे को क्रॉल करने में काफ़ी मदद मिलती है। दूसरा है सही जगह पर बच्चे को लिटाएं जहाँ पर बच्चे को क्रॉल करना सिखाया जा सके। घर में कोई ऐसी जगह देखें या फिर आप कोई गद्दा बिछा सकते हैं या सॉफ्ट आपके पास कोई कारपेट है जो मोटा है तो आप वो बिछा सकते हैं, उस पर बच्चे को लिटाएं। क्योंकि क्या होता है कि जब आप शुरू में बच्चे को क्रॉल करना सिखाते हैं तो बच्चा एकदम से सर नीचे कर लेता है, तो सर बैलेंस नहीं कर पाता है, तो बच्चे के सर में चोट लगने का डर रहता है। तो इसके लिए आप हमेशा बच्चे को सॉफ्ट जगह पर लिटाएं, जिससे कि अगर बच्चा एकदम से सर नीचे भी लगा ले तो बच्चे के सर पर चोट नहीं लगनी चाहिए। खिलौने बच्चे के सामने रख सकते हैं। आप खुद बच्चे को क्रॉल करने की ट्रेनिंग दे सकते हैं। बच्चे को चलकर सिखाएं, बच्चे के पैर फोल्ड करके सिखाएं, उसके सामने कुछ टॉयज़ रखें जिससे कि बच्चा खिलौनों को देखे और खिलौने के पास जाने की कोशिश करे। दोस्तों, अगर मैं बात करूं कि अगर कुछ बच्चे 11 महीने की उम्र में क्रॉल करना शुरू करते हैं तो अक्सर ऐसे बच्चे 13 महीने की उम्र में चलना शुरू कर देते हैं। ज़्यादातर बच्चे दोस्तों एक साल के या एक साल एक महीने के ही चलना शुरू करते हैं। कुछ बच्चे 9 महीने के आसपास भी चलना शुरू कर देते हैं। आपके बच्चे की ग्रोथ पर डिपेंड करता है कि आपका बच्चा कब चलना शुरू करता है। अगर बच्चा क्रॉल करना शुरू ना करे तो हो सकता है कि कुछ बच्चे क्रॉल करने के बजाय सीधा चलें, जैसा कि मैंने आपको बताया। लेकिन अगर आपको दिख रहा है कि आपके बच्चा कोशिश कर रहा है लेकिन वो नहीं चल पा रहा है, that means कि बच्चे की मांसपेशियां कमज़ोर है, बच्चे को वो एनर्जी या फिर बच्चे के शरीर में को वो ताकत नहीं है, या फिर बच्चे के पैर कमज़ोर हैं। दोस्तों, बच्चे की मांसपेशियों को मजबूत बनाने के लिए मालिश बहुत अच्छा साधन है। आप बच्चे की हल्के गुनगुने तेल से, बादाम के तेल से, सरसों के तेल से आप बच्चे की मालिश ज़रूर कीजिए। मालिश करने से एक तो बच्चे का शरीर गर्म रहता है, बच्चे को क्रॉल करने में आसानी होती है, साथ ही साथ बच्चे की मांसपेशियां मजबूत होती है, हड्डी मजबूत होती है, बच्चे को एनर्जी मिलती है। तो आप मालिश कर सकते हैं बच्चे की। अब बात आती है कि अगर आपका बच्चा घुटनों के बल चलना शुरू कर देता है तब आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। अगर आपके यहाँ ओपन स्टेयर्स हैं कि हाँ लॉबी में स्टेयर्स हैं, तो वहाँ पर आप कुछ लगा कर रखें, क्योंकि बच्चे जीने की तरफ बहुत जल्दी भागते हैं, सीढ़ियाँ चढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। बच्चों को चढ़ना बहुत आसान लगता है लेकिन बच्चे उतर नहीं पाते हैं। तो अगर आपने नहीं देखा है थोड़ी देर भी बच्चों को, तो आप देखेंगे बच्चा ऊपर जाकर तुरंत बैठ जाएगा, लेकिन बच्चे को उतरना नहीं आता है तो इससे बच्चे गिर सकते हैं। तो हमेशा अपने सीढ़ी का जो दरवाज़ा है उसको लगा कर रखें, स्टेयर्स का नहीं है तो वहाँ कुछ और लगा कर रखें, लेकिन बच्चे को वहाँ नहीं जाने दें।
दोस्तों, बच्चों को Crawling करते समय आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा कि ज़मीन पर कोई भी नुकीली चीज़ नहीं पड़ी होनी चाहिए। फ़र्श आपका साफ़ सुथरा होना चाहिए, क्योंकि बच्चे जब क्रॉल करते हैं तो उनको डस्ट लग सकती है, तो आप हाथों में उनके ग्लव्स पहना सकते हैं, जिससे कि बच्चा अगर जब क्रॉल कर रहा है तो उसके हाथ बच्चा मुंह में दे तो उसके मुंह में गंदगी नहीं जानी चाहिए। आप इस चीज़ का भी बहुत अधिक ध्यान रख सकते हैं। बाकी बच्चे की डाइट अच्छे से रखिए। छः महीने से ऊपर का बच्चे को आप हार्ड फूड देने लगते हैं, ठोस आहार देने लगते हैं, तो बच्चे को अच्छे से ठोस आहार दीजिए, जिससे कि बच्चा आपका अच्छे से क्रॉल कर सके। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना दोस्तों बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching baby mommy help. Thank you. नमस्कार।